नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kabir. So welcome to Street Study twenty four into seven. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कंडक्टर भर्ती परीक्षा से रिलेटेड सारी न्यूज़। क्या कंडक्टर भर्ती की परीक्षा रद्द होगी, क्या गलत जो प्रश्न हैं उनके आपको ग्रेस मार्क्स मिलेंगे या नहीं। तो आप देख सकते हैं मैं जो आर्टिकल यूज़ कर रहा हूँ, Amar Ujala का आर्टिकल यूज़ कर रहा हूँ। इसके अलावा एक और न्यूज़ हम और डिस्कस करेंगे इसी में, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लेना। तो कंडक्टर भर्ती परीक्षा रद्द नहीं होगी, गलत प्रश्न के दिए जाएंगे ग्रेस मार्क। तो बेसिकली आपने देखा था ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ऑफ एचपी का एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था और जो पुराने ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर थे एचपी के, उन्हीं का नाम यहाँ पे डाल दिया था। इवन दो से ढाई महीने पहले एचपी कैबिनेट का शिफ्ट हुआ था, आपको पता है। उसके बाद कैबिनेट हमारे जो भी ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर थे वो भी चेंज हुए थे, बट अभी भी इन्होंने पुराना ही सवाल पूछ लिया, जिस वजह से ये बहुत से स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे थे उनको ग्रेस मार्क्स मिलने चाहिए। तो फाइनली बोला गया है कि यहाँ पे उनको ग्रेस मार्क्स मिल जाएंगे। तो पूरी न्यूज़ क्या है देख लेते हैं एक बार। एचआरटीसी की कंडक्टर भर्ती परीक्षा भले ही विवादों में हो, लेकिन इसे रद्द नहीं किया जाएगा। गलत सवाल पूछने का भी प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग ग्रेस मार्क देगा। यह फैसला आयोग की बैठक में लिया गया। दूसरी ओर आयोग ने पुलिस थाना शाहपुर में मनोज कुमार गांव बोरका डागर भाली तहसील ज्वाली जिला कांगड़ा के खिलाफ भी मामला दर्ज किया है। आरोप है कि परीक्षा केंद्र हाईकोर्ट कॉलेज छतड़ी में मनोज ने अपने मोबाइल से प्रश्न पत्र को सोशल मीडिया पर वायरल किया। पुलिस आरोपी की गिरफ्तारी को रात दिन छापामारी कर रही है, लेकिन वह गिरफ्त से बाहर है। तो अभी भी वो पर्सन गिरफ्त से बाहर है। उल्लेखनीय है कि रविवार को शिमला के एपी गोयल बीबी सेंटर से भी एक आरोपी गिरफ्तार हो गया था, लेकिन उसे रात आठ बजे रोहड़ू से गिरफ्तार कर लिया गया था। प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन ब्रिगेडियर सतीश शर्मा ने बताया कि परीक्षा में इकहत्तर परसेंट अभ्यर्थियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई है। प्रदेश के बेरोजगारों के भविष्य को देखते हुए इस परीक्षा को रद्द नहीं किया जाएगा। तीन सौ चार परीक्षा केंद्रों में से महज दो परीक्षा केंद्रों में ही मोबाइल फोन के प्रयोग के मामले सामने आए हैं। गलत प्रश्न के लिए अभ्यर्थियों को कृपांक दिए जाएंगे। इसके लिए अभ्यर्थी सात दिन के भीतर आयोग को अपनी आपत्तियां भेज सकते हैं। तो दोस्तों ये बेसिकली न्यूज़ थी। इसके अलावा जो क्वेश्चन गलत था उसका भी सोशल मीडिया पर काफ़ी मजाक उड़ता रहा। नेक्स्ट न्यूज़ पे आ जाते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है तो आप देख सकते हैं जो कंडक्टर भर्ती का मामले का जो आरोपी था वो एचआरटीसी में ही करता है काम। तो बेसिकली कंडक्टर लिखित परीक्षा भर्ती में आरोपी परिवहन विभाग में ही मल्टी वर्कर के तौर पर काम कर रहा था। सोमवार को पुलिस ने इसका एक दिन का रिमांड हासिल किया है। आरोपी के मोबाइल को जब्त कर फोरेंसिक जांच के लिए भेज दिया गया है। आरोप है कि परीक्षा हॉल के अंदर मोबाइल ने मोबाइल से प्रश्न पत्र की फोटो खींचकर उसने अपने भाई को मोबाइल पे भेजी थी। जांच में जुटी पुलिस का कहना है कि एक से दो दिन के भीतर आरोपी के भाई को पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा, जिसको इसने बेसिकली क्वेश्चन सीरीज का जो बेसिकली क्वेश्चन थे वो खींच के फोटोज की भेजी थी। इधर एस इधर एसपी शिमला मोहित चावला ने कहा कि फोरेंसिक जांच के दिन के लिए आरोपी के मोबाइल फ़ोन को भेजा गया है। तीन दिन के अंदर रिपोर्ट मांगी गई है। मामले के आरोपी मामले में आरोपी के भाई से भी पूछताछ की गई। उल्लेखनीय है कि रविवार को हिमाचल पथ परिवहन निगम की कंडक्टर भर्ती की परीक्षा के बीच एपीजी बीबी सेंटर में आरोपी को पेपर लीक करने के मामले में लक्की शर्मा रोहड़ू निवासी को गिरफ्तार किया गया था। इसने प्रश्न के महज 20 मिनट बाद मोबाइल से प्रश्न की फोटो खींच के व्हाट्सएप कर दी थी। छोटा शिमला पुलिस एपीजे यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार की शिकायत पर मामले की जांच कर रही है। तो बेसिकली अभी भी मामले की जांच हो रही है, तो देखना होगा आगे क्या होता है। हालांकि यहाँ पे ये भी बोला गया है, हालांकि इससे पहले कहा गया है कि परीक्षा केंद्र में तैनात निरीक्षक ने उसे मोबाइल समेत पकड़ लिया, तब तक उसकी आंसर शीट बिल्कुल खाली थी। इसके बाद आरोपी परीक्षा हॉल से चला गया। सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और उन्होंने तफ्तीश में पाया था कि सोशल मीडिया पर वायरल कंडक्टर प्रश्न पत्र एपीजे यूनिवर्सिटी के परीक्षा के हॉल से नहीं बल्कि कांगड़ा के एक परीक्षा केंद्र से लीक हुआ है। तो पुलिस का यहाँ पे कहना है जो ये पेपर है ये बेसिकली शिमला से नहीं, ये कांगड़ा से लीक हुआ है। फाइनली जो भी न्यूज़ आएगी सामने, फाइनली क्या होता है, कहाँ से ये पेपर लीक हुआ है, ये क्या पता चलता है, बहुत सारी चीज़ें हम आपके साथ डिस्कस कर लेंगे। अभी जो मैं बेसिकली जो न्यूज़ आपको बता रहा था, ये दोनों न्यूज़ मैंने जो चूज़ करी है वो मैंने Amar Ujala के आर्टिकल से यूज़ करी हैं। तो आगे जो भी इसमें अपडेट रहेगी वो हम अपडेट कर देंगे आपको। So thank you very much दोस्तों, इतना ही था इस वीडियो में। मिलेंगे हम बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ।